आपका अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है DailyusesInformation। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, जो GST की डेट एक्सटेंड कर दी है बट वो ज़्यादा नहीं की है। तो इस टॉपिक में हम बात करेंगे कि किस किस टॉपिक के ऊपर उन्होंने डेट एक्सटेंड की है। तो पहले मैं आपको ये जो नोटिफिकेशन आया है ये दिखा देता हूँ। जो हमारा नोटिफिकेशन है ये 8 से लेके 14 तक है। तो पहले मैं इसको आपको ब्रीफ में बता देता हूँ कि क्या किस किस चीज़ के ऊपर उन्होंने डेट एक्सटेंड की है और किस किस चीज़ों में उन्होंने रियायत दी है, ठीक है। तो ये मैंने कुछ समरी बनाई है। तो उन्होंने जो जी एस टी आर 4 की डेट है वो एक्सटेंड की है थर्टी फर्स्ट मई तक, और आई टी सी 4 की डेट है वो उन्होंने की है थर्टी फर्स्ट मई तक, जैन ऑन जैन ऑन मार्च की, ठीक है। और अगर आपका जी एस टी आर 1 की है तो वो इन्होंने एक्सटेंड की है 26 अप्रैल तक, और अगर आप आई एफ एफ की भर रहे हो तो वो इन्होंने की है 28 अप्रैल तक। तो उन्होंने ज़्यादा डेट एक्सटेंड नहीं की है, थोड़ी थोड़ी की है बट कर दी है, ठीक है। और जो, जो थ्री बी की है वो no, no late fees of three B filing है, अप्रैल और मई के महीने की है, 15 दिन के लिए एक्सटेंड कर दी है उनके लिए जिनका टर्नओवर 5 करोड़ तक है, और जिनका टर्नओवर 5 करोड़ से ज़्यादा है उनकी डेट एक्सटेंड की है 30 डेज़ हैं। और वो भी क्या कहते हैं, जिस, जिस डेट को ड्यू डेट है, जैसे मान चलते हैं 30 अप्रैल है ड्यू डेट, तो इकतीस, तीस मई तक कर दी है इसलिए। और ये जो थ्री बी की है वो, और जो मार्च थ्री बी है, जिसमें, जिसमें मार्च थ्री बी है उसका भी क्या कहते हैं कोई फीस नहीं लगेगी लेट फीस फाइलिंग में अप टू 30 डेज तक, ठीक है। तो हम चलते हैं अपने नोटिफिकेशन 8 पे, उसमें क्या क्या दिया है। तो, तो गाइस हम अपने नोटिफिकेशन पे आ, आ, आ रखे हैं जो सेंट्रल टैक्स का है, है, क्या कहते हैं ये 8 है, ये 8 है नोटिफिकेशन। इसमें जो दिया हुआ है tax payer having an aggregate turnover of more than 5 crore in the proceeding financial year हैं। अगर आप क्या कहते हैं, आ, 15 डेज के अंदर अंदर पेमेंट करते हैं तो 9% इंटरेस्ट लगेगा, और अगर आप, आ, 15 डेज के बाद करते हैं तो 18% इंटरेस्ट लगेगा, और वो मार्च और अप्रैल की में होगा, ठीक है। हम अपने नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। जो हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है ये, क्या कहते हैं tax payer having an aggregate, जिनका 5 करोड़ से, आ, 5 करोड़ तक टर्नओवर है और वो सबसेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 39 में आते हैं, उनके लिए 15 दिन तक कोई रेट, कोई, आ, चार्ज वो इंटरेस्ट नहीं लगेगा, और उसके 15 दिन के बाद 9% और उसके 15 दिन के बाद 18%, और वो रहेगा मार्च और अप्रैल की रिटर्न में है। अब ये जो छठा पॉइंट है वो है टैक्स पेयर, आ, 5 करोड़ और वो आते हैं प्रो है proviso of subsection 1 of section 39 में, उनके लिए भी ये सेम है, पहले 15 दिन के लिए कोई रेट नहीं है और उसके बाद 9% और उसके बाद 18%, और ये है मंथ मार्च, अ, 21 और कहते हैं अप्रैल 21 में, ठीक है। अगर आपकी रिटर्न क्वार्टरली जाती है तो क्या होगा, हैं, तो ये है tax payer, tax payer who liable of finishing the return of under section 2 of subsection 39।
हैं, तो उसमें भी यही है, जो ऊपर दो, जो ऊपर दोनों थे वो थे मंथली के लिए, ये है क्वार्टरली के लिए। फिफ्टीन डेज़ हैं उसमें लग, उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं लगेगा। और जो आ, आगे के फिफ्टीन डेज़ हैं उनमें नाइन परसेंट, और जो क्या कहते हैं आ, आगे के फिफ्टीन डेज़ हैं उनमें एटीन परसेंट। ये है क्या कहते हैं क्वार्टरली रिटर्न है हमारी, तो उस केस में लगेगा। और ये जो सेकंड पॉइंट दे रखा है, the notification shall be demand to we have come into a force with effected अठारह अप्रैल से। ये जो नोटिफिकेशन है ये अठारह अप्रैल से लागू हो जाएगा, मतलब कि मतलब सेवा में आ जाएगा, मतलब लागू मतलब चालू हो जाएगा, इसको आप चालू कर सकते हैं। तो अब हम चलते हैं जो हमारा ये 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 हिंदी में दिया हुआ, अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। तो हम अपने जो नाइन्थ नंबर का नोटिफिकेशन है उस पर हम आ चुके हैं। इसमें क्या दिया हुआ है, जो भी हमारा आ, लेट फाइल है उस पर क्या कहते हैं कितनी राहत दी हुई है इस बारे में है, ये ये इसमें लिखा हुआ है provide also the amount of late fees payable under section forty six है stand waived of the period specified in column four. Column four में लिखा हुआ है, हैं of the table given below of the tax as specify corresponding entry in column three. Three में लिखा हुआ है किस किस मंथ का जो रिटर्न है उसमें मिलेगा ये ये छूट है। और जो of the side table of the class registration person, जो रजिस्ट्रेशन पर्सन किस किस कैटेगरी में है वो टू नंबर पे लिखा हुआ है, और ये थ्री बी का है सारा का सारा। तो जो number one number one point है उस पर लिखा हुआ tax payer है having an aggregate turnover more than five crore in the proceeding financial year, जिनका टर्नओवर पाँच करोड़ से ऊपर है। और जो थर्ड पॉइंट में जैसे लिखा हुआ है यहाँ पे है मार्च और अप्रैल की रिटर्न में उनको फिफ्टीन डेज़ के लिए उनको फिफ्टीन डेज़ के लिए क्या कहते हैं आ, यहाँ पे आ, कोई लेट फीस नहीं लगेगी, ठीक है। और जो सेकंड वाला है वो अप टू फाइव करोड़, जिनका अप टू फाइव करोड़ है उनको क्या कहते हैं थर्टी डेज़ के लिए कोई भी लेट फीस नहीं लगेगी, हैं। तो और ये है, और जो तीसरा पॉइंट है जो हमारा और जो हमारा तीसरा जो पॉइंट है वो है क्वार्टरली रिटर्न। अगर आपकी अगर आपकी थ्री बी क्वार्टरली जाती है, हैं उस केस में क्या होगा, केवल अप टू फाइव करोड़ जिनका टर्नओवर है वो आएंगे इस कैटेगरी में, और वो रिटर्न रहेगी केवल मार्च मार्च की, जनवरी फरवरी मार्च, मतलब जो क्वार्टरली रिटर्न है वो उसको जो रियायत दी गई है वो थर्टी डेज़ के लिए दी गई है अप टू जब आपकी ड्यू डेट है, मान के चलते हैं आपकी ड्यू डेट का टाइम है पच्चीस अप्रैल का है, तो आपको तीस दिन का पच्चीस मई तक का इसमें डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये जो और ये जो नोटिस है ये इफेक्ट होगा बीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से ये इफेक्ट हो जाएगा। जो मोर देन लिखा हुआ था ये मोर ये मोर देन नहीं है, ये अप टू फाइव करोड़ है और वो थर्टी डेज तक एक्सटेंड है, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट नोटिफिकेशन पे। जो हमारा नोटिफिकेशन नंबर टेन है उसमें क्या लिखा हुआ है, उसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। उसमें जो जी एस टी आर फोर की ड्यू डेट है फाइनेंशियल इकतीस मार्च 2021 की है, वो अप टू कर दी है इकतीस मई तक। और ये जो नोटिफिकेशन है तीस अप्रैल को 2021 को इफेक्ट हो जाएगा। मतलब अगर आपकी क्या कहते हैं ड्यू डेट अगर तीस की थी तो इकतीस की हो जाएगी और ये तीस तारीख को ही इफेक्ट हो जाएगा। और का नोटिस है उसमें भी कुछ ज़्यादा नहीं है। उसमें जो हमें I T C four का जो फॉर्म भरना था हैं, और जनवरी जनवरी 2021 से लेकर मार्च 2021 तक का उसका भी ड्यू डेट, हाँ ड्यू डेट बढ़ा दी है, उसकी भी ड्यू डेट कर दी है इकतीस मई 2021। और ये जो आ, नोटिस है ये इफेक्ट हो जाएगा ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल 2021 को। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने बारह नोटिस पे। इस का जो नोटिस नंबर ट्वेल्व है उसमें ये वो जो नोटिस है वो जी एस टी आर वन के लिए है। और हम बात कर रहे हैं केवल अप्रैल की जो जो मंथली रिटर्न भर रहे हैं अप्रैल की, वो है उनको जो ड्यू डेट थी क्या कहते हैं दस दस अप्रैल होती है, बट उनकी जो ड्यू डेट है वो ट्वेंटी सिक्स मई कर दी है बढ़ा के। और क्या कहते हैं ये आपको ट्वेंटी सिक्स मई को भरनी है, तो मतलब ज़्यादा इसे बढ़ाया नहीं है, बस ट्वेंटी सिक्स तक कर दी है। हम चलते हैं अपने नो अपने नोटिस नंबर तेरह पे। तो जो हमारा थर्टी नंबर का पॉइंट है उसमें लिखा हुआ है in sub rule four thirty six after the first provision of the following proviso shall be insert namely. ये पढ़ने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि प्रो हैं ये ये बहुत ज़रूरी है, हैं provided further that such condition shall apply हैं communicated for the period April and May 2021 हैं and the return form and the return in form G S T R three B in tax period May हैं टू थाउजेंड इक्कीस हैं shall be furnished with the communicated adjustment in input tax credit for the said month month in accordance with the condition above. जो भी आपका क्या कहते हैं अप्रैल और मई का जो कम्युनिकेटेड एडजस्टमेंट था वो अप्रैल में ना करके वो आप मई में कर सकते हो। मतलब इसमें जो रियायत दी गई है वो क्या कहते हैं आपको एक महीने की दी हुई है, वो आप अप्रैल का ना करके अप्रैल मई में दोनों में कर सकते हो। और जो दूसरा है फिफ्टी नाइन टू रूल, वो क्या कहते हैं प्रोवाइड द रजिस्टर पर्सन में may furnish such detail of the uh, month of April 2021 using IFF IF from the first day of May 2021 till date twenty eight twenty eighth May 2021। जो आपकी क्या कहते हैं अप्रैल की अप्रैल की रिटर्न जो आपको करनी थी ग्यारह मई को, उसकी ड्यू डेट बढ़ा के इन्होंने अट्ठाईस मई कर दी है। तो क्या कहते हैं ये है थर्टीन नंबर पॉइंट में। अब चलते हैं हम अपने फोर्टीन नंबर पॉइंट में। हमारा जीएसटी का फोर्टीन नंबर का पॉइंट है वो है क्या कहते हैं अगर आपका कोई जीएसटी के साथ केस चल रहा है या मतलब कोई आ, मतलब ये सारे पॉइंट दिए हुए हैं आप इनको जाके पढ़ सकते हो, हैं वीडियो को पॉज करके भी आप इनको पढ़ सकते हो। जो मैं आपको एक पढ़ देता हूँ, any time limit of of complete of compliance of any action by by any authority और by any person has been specified हैं। जो भी आपका केस चल रहा है जीएसटी में उसकी जो ड्यू डेट थी पंद्रह अप्रैल उससे लेके तीस तीस ऑफ मई, पंद्रह हाँ पंद्रह अप्रैल से लेके तीस मई तक की थी, उसको इन्होंने ड्यू डेट को बढ़ा के इन्होंने क्या कहते हैं इकतीस मई कर दिया है, हैं इकतीस मई तक इन्होंने कर दिया है। और आप किस किस चीज़ को लेके है वो आपका विवाद चल रहा है या कोई, आप वीडियो को पॉज करके इसमें देख सकते हो किस किस चीज़ को देखिए। या अगर हैं अगर ये आपने क्या कहते हैं आपका जो रिफंड है वो रिजेक्ट हो गया है क्लेम है उस चीज़ के लिए भी है, ये सब चीज़ों के लिए। और जो ये इफ़ेक्ट होगा 15 अप्रैल 2021 से ये इफ़ेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट चलते हैं आगे, कुछ नोट वो नो नोटिफिकेशन और भी हैं, ये हिंदी में है, हैं और क्या कहते हैं ये ये आईजीएसटी का नोटिफिकेशन है, सब कुछ वही है, वही है जो हमने एट में पढ़ा था, क्या कहते हैं। और ये है क्या कहते हैं हिंदी में, आपको तो हिंदी में पढ़ सकते हैं। और जो यूनियन टेरिटरी है जो है उसके लिए भी क्या क्या है क्या क्या नहीं है, सब सब वही है जो हमने पिछले आठ नंबर में पढ़ा था। और क्या कहते हैं ये सारे के सारे यहाँ अट्ठारह अप्रैल को इफेक्ट होगा यूनियन टेरिटरी वाला। और जो क्या कहते हैं सब उसी टाइम इफेक्ट हो रहे हैं, सब उसी वही डेट है, सब कुछ वही है, हैं। तो क्या कहते हैं अगर तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी, आपकी काफ़ी हेल्प होगी, क्योंकि इसमें ज़्यादा टाइम लिमिट नहीं बढ़ाई है बट कुछ बढ़ाई है, क्या कहते हैं। और क्या कहते हैं आप अगर आप अभी तक आपने अपनी जीएसटी रिटर्न फाइल नहीं की है तो आशा करता हूँ ये नोटिफिकेशन देख के आप जल्द से जल्द इसको फाइल कर दें। और एक बात और कहना चाहूँगा, अपने घर में रहें, सेफ रहें, जब तक ज़रूरत ना हो तब तक घर से बाहर ना निकलें। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, बाय बाय, टेक केयर।